नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम श्वेता है और आप देखना शुरू कर चुके हैं MCX श्योर गेन का वीडियो ट्यूटोरियल। आज हम आपके लिए लेके आए हैं MT4 की कुछ बेहतरीन Strategies। MT4 यानी मेटा ट्रेडर 4। MT4 का ज़्यादातर इस्तेमाल फॉरेक्स मार्केट के लिए किया जाता है, फॉरेक्स ट्रेडिंग के लिए। ये एक फॉरेक्स ट्रेडिंग सॉफ्टवेयर है। जैसे इंडिया में ओडिन और नेस्ट जैसे ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल किया जाता है, वैसे ही ज़्यादातर वैसे ये फॉरेक्स ट्रेडिंग के लिए होता है, लेकिन आ, इंडियन मार्केट के लिए आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं चार्टिंग और टेक्निकल एनालिसिस के लिए। टेक्निकल एनालिसिस करने के लिए ही हमने आ, आज कुछ Strategies आपके लिए डेवलप की हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। MT4 data feed आपको 500 मंथली चार्जेस की फीस पे मिल जाता है और इसमें आप Custom Strategies बना और लगा सकते हैं। ये इसका एक बेहतरीन एडवांटेज है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जो व्यूअर्स पहली बार वीडियो को देख रहे हैं वो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दें। आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको जाना है MCX श्योर गेन की वेबसाइट पे। MCX श्योर गेन की वेबसाइट पे जाके आपको डाउनलोड्स के टैब में जाना है। डाउनलोड्स के टैब में आपको MT4 मिल जाएगा। MT4 को आपको डाउनलोड कर लेना है। MT4 download होने के बाद आपको उसे रन करना है। नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। अब ये इंस्टॉल हो रहा है। इंस्टॉल होने के बाद आपको इसे फिनिश कर देना है। MT4 demo के लिए आप नीचे दिए हुए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं। 2 डेज़ का डेमो हमारी तरफ से फ्री होता है MT4 का। आप नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, हम आपको डिटेल्स भेज देंगे या आपका इंस्टॉलेशन भी हम करके दे सकते हैं। MT4 install हो चुका है। ये एस करके जो आइकन आ रहा है ये MT4 है, इसको ओपन कर लेंगे। यहाँ पे अब आप हमको यहाँ पे लॉगिन करना है। लॉगिन डिटेल्स के लिए मैंने आपको बता दिया है, नीचे दिए हुए नंबर्स पे आप कॉल कर लेना या फिर मैसेज कर सकते हैं। डिटेल्स डाल के आप लॉगिन कर लेंगे। ये मैंने यहाँ पे लॉगिन कर लिया है। प्रॉपर्टीज़ में जाके आप इसके कलर्स को चेंज कर सकते हैं। यहाँ मैंने इसके कलर्स चेंज कर दिए हैं कैंडल्स के, और इसका एक टेम्पलेट मैं डिफ़ॉल्ट सेव कर लूँगी ताकि मुझे सारे चार्ट्स इसी तरह के मिले। यहाँ से मैं सारे फॉरेक्स के हटा के सिंबल स्टॉक्स को यहाँ पे इंडियन मार्केट के स्टॉक्स में लगा लूँगी सिंबल्स में जाके, और मैं यहाँ पे NSE cash के लगा लेती हूँ।
चार्ट विंडो पे क्लिक करेंगे। फ्री Indicators के लिए आपको जाना है अपने ब्राउज़र पर, टाइप करेंगे bit dot ly slash M S G A B S. इस साइट पे जाने के बाद आपको फ्री इंडिकेटर करके एक फाइल मिलेगी, उसको आपने डाउनलोड कर लेना है। इंडिकेटर करके आपको एक फाइल मिलेगी, उसको सबसे पहले एक्सट्रैक्ट टू फ्री इंडिकेटर करना है। फाइल एक्सट्रैक्ट हो जाएगी, उसके बाद डबल क्लिक करके फ्री इंडिकेटर की फाइल में जाना है और MCX sure gain के फोल्डर को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद हम जाएंगे MT4 में। MT4 में ओपन डेटा फोल्डर को ओपन करेंगे, उसके बाद MQL4 Indicators और उसके बाद यहाँ पे हम इसे पेस्ट कर देंगे। मैंने यहाँ पे ये फाइल पेस्ट कर दी है। उसके बाद मैं दूसरी फाइल को लेके आऊँगी। टेम्पलेट्स की फाइल को पे डबल क्लिक करेंगे और सब फाइल्स को कॉपी कर लेंगे, सिलेक्ट करके कॉपी कर लेंगे। उसके बाद फाइल्स में जाएंगे, ओपन डेटा फोल्डर और टेम्पलेट्स में जाके इन फाइल्स को पेस्ट कर देंगे। यहाँ पे मैंने ये टेम्पलेट्स को पेस्ट कर दिया है। Indicators पे जाऊंगी, राइट क्लिक करके रिफ्रेश करेंगे। यहाँ पे आपको ये MCX sure gain करके एक आपको फोल्डर मिल जाएगा, इसमें आपको सारे Indicators मिल जाएंगे। Indicators को अप्लाई करने के लिए राइट क्लिक करेंगे, टेम्पलेट में जाएंगे और आपको यहाँ पे कुछ चार टेम्पलेट्स दिखाई देंगे। जो आपको अप्लाई करना है उस पर क्लिक कर देंगे। मैंने यहाँ पे मास्टर ट्रेडर को आ, क्लिक किया है तो मेरे पास ये आ गया है लग के इंडिकेटर। अगर आपको ये हटाना है तो वापस से टेम्पलेट में जाएंगे और डिफ़ॉल्ट करके जो हमने किया था सेव उसे फिर से अप्लाई कर देंगे। कोई और अप्लाई करना है तो उसी तरह से जाएंगे और दूसरे वाले पे टेम्पलेट पे क्लिक कर देंगे। ये इस तरह से लग के आ गया है। ये Indicators आपको बाय सेल के अलर्ट्स देते हैं और अलग-अलग फॉर्मेट के आपको कैंडल्स दिखाते हैं। एक ये इंडिकेटर है। इस तरह से आपको MT4 data feed के साथ ये Indicators फ्री मिल जाएंगे। डेमो के लिए मैंने आपको बता दिया है, नीचे दिए हुए नंबर्स पे आप कॉल कर सकते हैं। टू डेज़ का फ्री डेमो होता है। मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading.